नमस्कार दोस्तों अलंकार के सीरीज में यह तीसरा वीडियो है जैसे मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि मैं रिसाइट करूँगी तो रिसाइट करने के साथ साथ मैं डेस्क्रिप्शन बॉक्स में भी यह अलंकार लिख दूँगी पहले हम लों को बहुत स्लो में रियास करना है जब स्लो में पूरी क्लारिटी आ जाए और हमारी इक्वली उसको प्ले करने लग जाए उसके बाद फिर हम लों को धीरे धीरे फास्ट प्ले करना है तो यह अलंकार है यह था आरो अब आरो धानिसा पधनि मा पधा गामा परीगा मा सारे गाहिं सारी धानिसा ठीक है तीसको कार्या मैं लेटेश पर बताती हूं दम से लो ठीक है ठीक है भी होगा आर अप्वाव अब रूँ ठीक है इसको एकदम slow slow इतना रियास कर लेना है कि एकदम clear बजे हर सब और फिर उंगलियां भी एकदम सही सही बैटें ठीक है एकवल एकवल वो duration के साथ मतब ताल में हो रिदम में हो ठीक है फिर थोड़ा पास करें पास को रियास करना है और भी इसे आप पास कर सकते हैं इसको फिर मैं आपको C-Shart मिदल में बताते हैं ठीक है एकनम स्लो में रियास करें ठीक है इसको यह हो गया आप अब आप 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 फिर इसको फोड़ा फास्ट करते हैं बालो में आपको C-Shart साहस कर दोड़ाँ और पोड़ाँ जह हो ओपको C-Shart प्रॉड़ाँ झालो में आपको C-Shart और भीक हैं अब इसकर इसे करकर चे फास्ट इसको करना है लेकिन पहले एकदम स्लोर याज करेंगे उद जैसे इसको मैंने तीन ओक्टेव में लिया ना इसे का रेशा मागारे पामागा धापा मानी दापा शानी दारेशा नी गारेशा उदर हायर ओक्टेव लिया फिर अबरो में मैंने लोर ओक्टेव लिया तो इस तरह से रियाज करने से क्या है अच्छा रियाज होता है कि हम लोग मतलब तीनों ओक्टेव को थोड़ा थोड़ा टच करते हुए चलने हैं अच्छी तरह रियाज करें और ऐसी इस तरह से करें क एकदम clear हो sound भी एकदम clear हो और आपके उनगलियां भी एकदम सही से बैठें ठीक है glow का pressure सही दें ऑ के और rhythm में होना जारी है जैसे गारे सामागारे पामागा मतलब ऐसे नहीं होगा गारे सामागारे पामागा ऐसे 1डार सामागारे पामागा अभी तो हम लोग बिना तबलिक करने हैं, बार में भी तबलिक साम भी करने हैं, प्यास करते रहें, खुश रहें